हाई फ्रेंज, पवन्स कॉलेज के करियर काउंसलिंग में आपका स्वागत है यहां हम बात करेंगे PG Diploma in Radio and TV Production और दूसरा कोर्स PG Diploma in Direction and Script Writing Graduation के बाद अगर आप TV World में एंटर करना चाहते हो तो इस वीडियो को ध्यान से देखो आज पूरी दुनिया TV के सामने जादा से जादा वक्त बिताती है जितना समय आप TV देखते हैं उसमें सिर्फ 20% समय हम News Channel देखते हैं लेकिन 80% समय Entertainment Channel देखने के लिए बिताते हैं इसमें एक बार तो क्लियर है कि TV News के comparison में इंटरनेट TV की industry काफी बड़ी है admission के दौरान student अपसर ये सवाल पूछते हैं कि हमें PG Diploma in Radio and Television Journalism के course में या TV Production and Direction में admission लेना चाहिए इसका जवाब simple है अगर आपको TV News Channel के साथ काम करना है तो PG Diploma in TV Journalism जॉइन करो और अगर Entertainment TV industry जॉइन करनी है तो Production या Direction के course में से किसी एक को जॉइन करो मैं ये भी कहूंगी कि TV News कुछ शेहरों तक ही सीमित है जैसे दिल्ली Capital City है तो News का बोल बाला है पर Entertainment TV पूरी दुनिया में फैला है और एक बात समझ लो नौकरी करनी है तो News Channel ठीक है Entertainment में नौकरी नहीं आपको Freelance काम करना होगा कभी बहुत काम मिलेगा और लाखों कमाऊगे तो कभी इंतिजार में थोड़ा सा वक्त पड़ेगा लेकिन Mainstream Industry में काम बहुत है इसलिए Professionals कभी खाली नहीं बैठते और उनमें कमाई भी बहुत जादा है For example, अगर आप Director हैं और एक Corporate Film बनाने के लिए आप 2 लाख चार्च करते हो तो आपको सिर्फ 30 या 40 हजार का खर्चाता है और आप हर हफ़ते एक फिल्म बना सकते हो अगर आप Production का Course करके Camera Man बनते हो तो अच्छे Camera Man को एक दिन का 1000 से 10,000 तक मिल सकता है वैसे ही रेट Video Editor के है अभी आप पूछोगे TV Direction और TV Production के Course में क्या फर्क है पहले समझो कि हर फिल्म को प्रेड्यूस करने में दो आस्पेक्ट होते हैं Every Production House has two aspects One is creative aspects and other is technical aspects कहानी कैसी होगी Rating कैसी होगी Script कैसी लिखी जाएगी कितने दिनों में complete होगी कितना खर्चा आएगा ये सब कुछ creative aspects है और direction का काम है वैसे ही shoot कैसे करें Camera, Lighting, Fieldwork, Editing, Sound Recording ये सब कुछ technical aspects है और ये producer का काम होता है हमारे कोर्स में direction के students और production के students सारा साल साथ ही होते हैं लेकिन जब project बनाते हैं तो direction के students creative aspects समालते हैं production के students technical की जिम्मेदारी लेते हैं सब को सब कुछ सिखाया जाता है जिसका जैसा interest हो इसके लिए हमारे सारे students और rounder होते हैं इसलिए उन्हें आसानी से job भी बिल जाती है बाकी आप क्या कर सकते हो admission test attend करो आपको पता चल जाएगा कैसे apply करना है वग्यरा इसकी जानकारी टीवी स्क्रीन पर है सोच लो माया नगरी में आप career बनाना चाहते हो तो भवन्स college आपके साथ है best of luck याद रहे भवन्स college जिंदिगी बना दे कर दो कर दो कर दो